अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel अखंड मंथन। अंग्रेजी नववर्ष 2019 की हमारे सभी दर्शकों को बहुत सारी शुभकामनाएं और हम ये आशा करते हैं कि इस अंग्रेजी नववर्ष 2019 में उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारतीय नववर्ष का शुभारंभ चैत्र मास से होगा। जैसा कि आप सभी दर्शक श्री SANTBETRA ASHOK जी की भविष्यवाणियों पर अभी तक विश्वास करते आए हैं और हम बराबर अपने सभी दर्शकों से इस बात का भी अनुरोध करते रहे हैं कि ये भविष्यवाणी जो उनके द्वारा की जाती है वो भविष्यवाणी कुछ तथ्यों के आधार पर की जाती है और जो इसकी सत्यता और असत्यता इन्हीं तथ्यों पर निर्भर करती है। तो अपने दर्शकों को हम एक संक्षेप में ये बता दें कि 2004 से पहले राजस्थान विधानसभा चुनाव की जो भविष्यवाणी श्री SANTBETRA ASHOK जी द्वारा की गई थी वो सत्य हुई। इसके अतिरिक्त 2004 और 2009 में उन्होंने CONGRESS की सरकार बनने का एक जो भरोसा दिया था उसकी भविष्यवाणी की थी, वो भी सत्य हुई। इसके बाद 2014 की जो भविष्यवाणी पीएम श्री NARENDRA MODI के विषय में की गई थी वो भविष्यवाणी भी सत्य हुई। तो आज हम अपने उन्हीं दर्शकों के लिए श्री SANTBETRA ASHOK जी की जो भविष्यवाणियां हैं जो सत्य हुई हैं और जिसके आधार पर उनके प्रति जो विश्वास है दर्शकों में बढ़ा है, उसी को आज हम प्रस्तुत करेंगे। तो श्री SANTBETRA ASHOK जी, बहुत बहुत स्वागत है अखंड मंथन ब्रेकिंग पॉइंट में। आज हम बात करेंगे आपके द्वारा की गई सत्य और असत्य भविष्यवाणियों की। अब हम श्री SANTBETRA ASHOK जी से जानेंगे कि उनकी कौन कौन सी भविष्यवाणियां सत्य हुई हैं। श्री SANTBETRA ASHOK जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है अखंड मंथन ब्रेकिंग पॉइंट में। जो हमारे नए दर्शक हैं उनको अब आपके बारे में ये जानना है कि आपकी कौन कौन सी भविष्यवाणियां सत्य हुई हैं और कौन सी भविष्यवाणियां असत्य हुई हैं।
देखिए, सबसे पहले पॉलिटिकल इश्यूज़ पे मेरी भविष्यवाणी 2003 पे राजस्थान के इलेक्शन के लिए आई थी, जिसमें मैंने एग्जैक्ट फिगर 120 सीट्स BJP का दिया था और टोटल आउट ऑफ 200 BJP ने 120 सीट ही प्राप्त की थी और CONGRESS ने 56 प्राप्त की थी।
इसके अतिरिक्त 2004 और 2009 में उन्होंने CONGRESS की सरकार बनने का एक जो भरोसा दिया था उसकी भविष्यवाणी की थी, वो भी सत्य हुई।
उसके बाद 2004 का जो PREDICTION था वो CONGRESS के फेवर में किया गया था, जिसमें ये बताया गया था कि एस इनिशियल का व्यक्ति एम इनिशियल के व्यक्ति को पीएम के लिए प्रमोट करेगा और CONGRESS की यूपीए 1 की सरकार बनी, जिसमें माननीय सोनिया गांधी जी ने श्रीमान मनमोहन सिंह जी को पीएम पद के लिए 12th our पे प्रपोज किया, जबकि 11th our तक ये कंफर्म था कि सोनिया गांधी जी ही प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगी। उसके बाद 2009 में CONGRESS की स्थिति बहुत डामाडोल थी, लेकिन मैंने आपके CONGRESS के कोषाध्यक्ष जी को ये इन्फॉर्म किया था और उनके ऑफिस में ये प्रेडिक्ट किया था कि CONGRESS की ही सरकार बन रही है, आप लोग कह क्यों नहीं रहे हैं। तो उन्होंने बोला था हमें नहीं लगता कि हमारी 75 सीट्स भी आएंगी, लेकिन अंततः उनका जो है 2203 या जो उन्होंने जो प्राप्त की थी सीट्स, उससे उन्हीं की सरकार यूपीए 2 रिपीट हुई।
इसके बाद 2014 की जो भविष्यवाणी पीएम श्री NARENDRA MODI के विषय में की गई थी वो भविष्यवाणी भी सत्य हुई।
2014 के लिए जो PREDICTION की गई थी वो पंजाब केसरी में की गई थी और पंजाब केसरी में ये 2012 में दिसंबर के आसपास ये PREDICTION आई थी कि बहुमत की सरकार बनेगी और किस किस इनिशियल के प्रधानमंत्री पद के दावेदार होंगे। और फाइनली 2013 के नवंबर दिसंबर में जो BJP के लिए PREDICTION थी वो भी पंजाब केसरी में आई थी, जिसमें BJP को 279 प्लस सीट्स, यूपी एनडीए को आपका 336 सीट्स, एन इनिशियल से प्रधानमंत्री होगा और वो NARENDRA MODI ही होंगे। ये PREDICTION भी आपको उसकी कटिंग अभी दिखा दी जाएगी। इसी में PAKISTAN के लिए ये प्रेडिक्ट किया था कि नेक्स्ट पीएम जो है PAKISTAN में आई इनिशियल से होगा और जो लाहौर से होगा, तो वो भी आपका जो है अब जो इस बार जो PAKISTAN के प्रधानमंत्री बने हैं वो आई इनिशियल से ही हैं, इमरान खान है, जबकि उस टाइम पे दूर दूर तक इमरान खान का नाम कहीं नहीं था।
इसके बाद 2017 का जो चुनाव था, यूपी विधानसभा का चुनाव, वो BJP के लिए ही सबसे ज़्यादा चुनौतीपूर्ण था, क्योंकि उस वर्ष ही उनकी सरकार आती है 2014 में। तो 2017 का जो चुनाव था वो बहुत चुनौतीपूर्ण था। BJP को स्वयं भी ये अनुभव नहीं था, ये इसका आभास नहीं था कि उसकी सरकार बनेगी और इतनी भारी बहुमत से बनेगी। इसकी भविष्यवाणी श्री SANTBETRA ASHOK जी बहुत पहले ही कर चुके थे और उन्होंने 2017 में यूपी में 239 सीट दी थी BJP के लिए, और जो कि आंकड़ा जो है 300 को भी पार कर गया था।
2017 में उत्तराखंड, हिमाचल, यूपी की प्रेडिक्शंस जो दी थी वो अक्षरता सत्य सिद्ध हुई। जो नंबर दिए थे एग्जैक्टली वो नंबर मिले हैं, जबकि गोवा में भी सरकार BJP की बनी।
इसके अतिरिक्त उन्होंने ये भी भविष्यवाणी की थी कि यूपी का जो मुख्यमंत्री होगा वो ए नाम से होगा, जबकि श्री मनोज सिन्हा जी का नाम यूपी के मुख्यमंत्री के तौर पर लिया जा रहा था, लेकिन अचानक अंतिम वक्त में, अंतिम समय में ये पूरा परिणाम बदल गया और योगी आदित्यनाथ जी को मुख्यमंत्री पद के लिए चुना गया।
आप ही के चैनल पे आपने जब मैंने बोला था कि आपका यूपी का मुख्यमंत्री ए इनिशियल से होगा, तो आपने जैसा माहौल बना हुआ था आपने बोला था कि इसका मतलब ये समझें कि अखिलेश यादव ही यूपी के मुख्यमंत्री होंगे, तो मैंने बोला था नहीं, योगी आदित्यनाथ भी ऐसे ही हैं। और अंततः योगी आदित्यनाथ ने ही वो भी जो डिसीजन चेंज हुआ वो 12th our पे हुआ।
बिल्कुल मनोज
उससे पहले मनोज सिन्हा जो है सब मंदिरों में माथा टेक चुके थे,
जी, और जो सीटों की संख्या आपने बताई थी, इतनी सीटों की आशा भी BJP को नहीं थी।
नहीं थी।
तो इस प्रकार से श्रीसंतबेतरा अशोक जी की बहुत सारी ऐसी भविष्यवाणियां हैं जो सत्य हुई हैं। इसी में एक भविष्यवाणी है नीतीश कुमार के एनडीए में सम्मिलित होने की,
एनडीए के लिए 2019 के लिए ये प्रेडिक्शंस जो है मैं 2016 में ही कर चुका था कि उस टाइम जो है नीतीश कुमार जो है आपका आरजेडी के साथ हाथ मिला चुके थे और आरजेडी और आपका क्या नाम है इनकी पार्टी का, जेडीयू, इन दोनों की मिलीजुली सरकार थी।
जेडीयू
लेकिन इसकी मैंने पहले ही PREDICTION कर दी थी कि 2019 में नीतीश कुमार की मेन मुख्य भूमिका रहेगी। अब भी आप देखेंगे अगर नीतीश कुमार को आगे करके महागठबंधन जो आपका जो है BJP का जो एनडीए का गठबंधन है, इसमें इनको साथ लेके अगर अग्रसर बना के इनको आगे चला जाता है तो ये बहुत बड़ी कामयाबी दिलाएंगे।
जी। इसके अलावा आपने CONGRESS के विषय में एक भविष्यवाणी की थी जिसमें आपने कहा था कि CONGRESS का एक बहुत बड़ा नेता, वरिष्ठ नेता जेल जाएगा। 1984 के सिख दंगों को लेकर के जो निर्णय आया कोर्ट द्वारा, उसमें सज्जन कुमार को जेल जाना पड़ा,
हाँ जी।
उसको भी बताइए।
और RAHULGANDHI जी के लिए भी मैंने जो प्रेडिक्ट किया था कि उनके लिए 2018 जो है ठीक रहेगा और उसमें उनका आपका निर्विवाद राष्ट्रीय अध्यक्ष का, उनका CONGRESS के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हुआ, तो वो भी एक बहुत बड़ी चीज़ थी। और उसके बाद ये जो से इलेक्शंस जो आपके जो आए हैं, तो ये मेरी भविष्यवाणी इलेक्शन के लिए नहीं थी, लेकिन RAHULGANDHI के अपग्रेडेशन के लिए तो मैंने भविष्यवाणी की थी कि उनको इस साल फ़ायदा होगा। आप मार्च अप्रैल से पहले पहले देखिएगा, कम से कम 10 जो नेता जो कल्प्रिट हैं, चाहे वो आपका 2G 4G या किसी भी स्कैम के कल्प्रिट हैं, या जिन्होंने उसे क्या बोलते हैं ब्लैक मनी से रिलेटेड, या फिर जो लोग जो पहले नेता थे लेकिन अब जो है वो बाहर चले गए, जैसे आपका माल्या है इतना पैसा लेके, ये लोग सब वापस लाए जाएंगे।
और वो भविष्यवाणी भी आपकी सत्य होती नजर आ रही है और मोदी सरकार जो है वो उस पर काम भी कर रही है।
बिल्कुल वॉर फुटिंग पे उस पर कार्य चल रहा है और एक एक करके सब अंदर होंगे।
जी, तो लेकिन जो 2018 में जो चुनाव को लेकर के जो भी भविष्यवाणियां हुई हैं वो एक प्रकार से असत्य हैं, लेकिन हमारा दर्शकों से भी बार बार यही कहना है, जो जिस पे वो बहुत प्रश्न उठा रहे हैं, वो कई बार ये भी प्रश्न उठा रहे हैं कि गलत भविष्यवाणियां करने से ज्योतिष विद्या बदनाम हो रही है। तो हम उन दर्शकों से भी प्रश्न करेंगे और आपसे भी ये जानना चाहेंगे कि क्या अगर बच्चा पढ़ाई में किसी विषय में फेल हो जाए तो क्या उसको पढ़ाई छोड़ देना चाहिए, और क्या इस कारण से शिक्षा बदनाम होती है, शिक्षा व्यवस्था बदनाम होती है? ऐसे दर्शकों को क्या उत्तर देना चाहेंगे आप?
देखिए, कई जगह पे कई चीज़ें जो है देश हित और राष्ट्र हित के लिए अगर बोली जाती हैं और उससे हो सकता वो अगर इम्प्लीमेंट नहीं हुई हैं, लेकिन देश और राष्ट्र का उसमें जो है भला हो रहा है।
हित है
जैसे शास्त्रों में लिखा है कि झूठ बोलना पाप है, लेकिन अगर एक गाय जा रही है, भाग रही है और उसके पीछे कसाई भाग रहा है, अगर वो आपसे पूछता है किस तरफ गई है, तो आप उसको सही डायरेक्शन नहीं बोलेंगे। इस वक्त देश में देश हित राष्ट्र हित की बात करना ही देश के लिए उचित है। देशद्रोही, देश विरोधी, राष्ट्र विरोधी जो ताकतें हैं, चाहे वो देश के अंदर हैं चाहे वो देश के बाहर से अंदर वाले जो सेल्स हैं उनको प्रमोट कर रही हैं, उनके ऊपर नज़र रखना बहुत ज़रूरी है।
जी। नहीं, हमारा प्रश्न ये है कि जिन दर्शकों ने ये प्रश्न उठाना शुरू कर दिया है कि गलत भविष्यवाणियां से ज्योतिष विद्या बदनाम हो रही है, तो क्या ऐसी स्थिति में
देखिए, भविष्यवाणी और देववाणी में बड़ा फ़र्क है, मैं पहले भी बता चुका हूँ। भविष्यवाणी एक्चुअल डेटा पे दी जाती है और देववाणी जो है आपको
जो आपको ध्यान से मिलती है।
ध्यान से मिलती है या किसी भी तरीके से ऊपर की तरफ से आपको आती है। और देववाणी में अगर ये बोला गया है कि आपके इन स्टेट्स में राजस्थान, आपका मध्य प्रदेश में अगर सरकार बनने के लिए बोला या कर्नाटक के लिए जो बोला, जो भविष्यवाणी जिसको आप बोल रहे हैं सत्य सिद्ध नहीं हुई है, लेकिन वहाँ पे नेक टू नेक है, जीत और हार किसी भी टाइम जो है पासा पलट सकता है और वो टाइम बाउंड नहीं है।
जी नहीं, हमारा प्रश्न आपसे एक बार पुनः वही है कि जो दर्शक ये कहते हैं कि भविष्यवाणी गलत करने से ज्योतिष विद्या बदनाम हो रही है, इस पे क्या कहेंगे आप?
देखिए, अब भविष्यवाणी गलत भी हो सकती है, सही भी हो सकती है, या तो 100% सही होगी या 100% गलत होगी।
लेकिन इसका ज्योतिष, वही हमारा प्रश्न यही है आपसे, और ऐसे दर्शकों को इस प्रश्न का उत्तर देना बहुत आवश्यक है।
देखिए, ये इसमें दो तरीके के दर्शक हैं जो ऐसे प्रश्न कर रहे हैं।
क्या नहीं, हमारा प्रश्न
एक वो दर्शक हैं जो बिल्कुल भगवान मान के चल रहे हैं, वो गलत है, वैसा मत माने, ऐसा कहीं हमने क्लेम नहीं किया है। दूसरे वो दर्शक हैं जो मुट्ठी भर हैं, 10% से ऊपर नहीं है। आप अगर व्यूज़ में देखेंगे तो 10% से ऊपर नहीं है वो लोग जो गलत कमेंट करते हैं। उनकी मेंटालिटी जो है वो देश हित और राष्ट्र हित के फेवर में नहीं है, इसलिए वो उसी चीज़ को गा रहे हैं जो गलत हुई है।
और वो सही
अगर आप वाकई में एनालिसिस दे रहे हैं तो उसके साथ में ये भी बताइएगा कि ये इनकी भविष्यवाणियाँ सत्य सिद्ध होने के बाद ये जो है गलत हुई है।
बिल्कुल, लेकिन नहीं, जैसा कि जब वो ज्योतिष विद्या पे प्रश्न करना शुरू कर देते हैं तो ज्योतिष विद्या में भी बहुत सारे तथ्य होते हैं जिसके आधार पर ये सारी गणना की जाती है और वो गणना सत्य असत्य हो सकती है, लेकिन उससे ये कहा जाए कि ज्योतिष विद्या बदनाम हो रही है, इससे आप कहाँ तक सहमत हैं?
देखिए, ये तो प्रजातंत्र है, इसमें आप कुछ भी अपनी राय प्रकट कर सकते हैं और वो जो भी आप कह रहे हैं उसका विश्लेषण आप ही खुद करिएगा कि आप क्या कह रहे हैं और आप क्या कहना चाह रहे हैं और क्या मैसेज देना चाह रहे हैं।
और ऐसे दर्शकों से हमने ये प्रश्न हम कमेंट बॉक्स में भी करते रहते हैं, उनको उसका उत्तर देते हैं, और जब फोन कॉल्स करते हैं तब भी हम उत्तर देते हैं कि क्या अगर आप असफल हो जाते हैं किसी क्षेत्र में तो क्या आप उस क्षेत्र को छोड़ देते हैं, या अगर आप अपने परिवार में कोई गलती करते हैं तो आपको घर वाले घर से निकाल देते हैं?
देखिए, इसमें सीधी सी बात है, आस्था और विश्वास के बीच में जो एक पतला सा जो पर्दा है ये बिल्कुल वही है। आस्था आपकी कभी नहीं डगमगाएगी, विश्वास कभी भी डगमगा सकता है। आपने बहुत यज्ञ किए, बहुत तप किया, बहुत आपने उसे क्या बोलते हैं मंत्र जाप किया, सारे उपाय करने के बाद भी आप जिसके लिए कर रहे हैं अगर उसको उसका फल नहीं मिला तो आपका विश्वास तो डगमगा सकते हैं। कुछ समय के लिए आप जिस विद्वान ने वो कार्य करवाया, जिस व्यक्ति के द्वारा हुआ है या जिस देवता के लिए हुआ, उसको आप कह सकते हैं कि उसने मेरा कोई भला नहीं किया, लेकिन that is not permanent. विश्वास थोड़ी देर के लिए आपका डगमगाएगा। कई बार किसी के लिए जो ज्योतिष परामर्श के अनुसार उपाय करवाए जाते हैं और अगर उसकी बढ़ी हुई नहीं है, कोशिश के बावजूद अगर वो नहीं बचता, तो आप कुछ टाइम के लिए तो भगवान को गाली देते हैं कि हमने ये सब किया तब भी भगवान ने क्या किया हमारे साथ, लेकिन फाइनली आपकी आस्था नहीं गड़बड़ाती। सारे कर्म जो हैं आप बिल्कुल उसी तरीके से करते हैं जैसे किए जाते हैं, आप नास्तिक नहीं हो जाते।
इसके अलावा 2004 में ही श्री SANTBETRA ASHOK जी ने ये भी भविष्यवाणी की थी कि एस नाम का व्यक्ति एम नाम के व्यक्ति को प्रधानमंत्री पद के लिए मनोनीत करेगा और वही हुआ। सोनिया गांधी जी प्रधानमंत्री बनते बनते रह गईं और उन्होंने मनमोहन सिंह जी का नाम प्रस्तावित किया था प्रधानमंत्री पद के लिए। इसके अलावा 2017 में जो भी चुनाव संबंधी भविष्यवाणी की गई थी वो सत्य हुई और बहुत सारे ऐसे दर्शक हैं जो PAKISTAN की भविष्यवाणी को लेकर के प्रश्न उठाते हैं कि PAKISTAN समाप्त नहीं हुआ है, तो हम अपने दर्शकों को बता दें कि PAKISTAN की जिस प्रकार की जो स्थिति है जो वर्तमान समय में है वो एक तरह से उसको समाप्त करने की ही कगार पर है और इसके लिए जो समय सीमा दी गई थी उसी समय सीमा के अंदर ही PAKISTAN की आर्थिक स्थिति पूरी तरह से तबाह हो चुकी है। भविष्यवाणियों का जो आधार होता है वो तथ्यों पर आधारित होता है और जैसे बहुत सारे हमारे दर्शक हैं जो इस प्रकार की भी प्रतिक्रिया देते हैं कि आप गलत भविष्यवाणियां करके ज्योतिष विद्या को बदनाम कर रहे हैं, आपको भविष्यवाणी करना बंद कर देना चाहिए। ऐसे दर्शकों से हमारा प्रश्न ये है कि क्या अगर कोई विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में असफल हो जाता है तो क्या उसे शिक्षा ग्रहण कर देना बंद कर देना चाहिए, या अगर आप किसी भी कार्य में असफल हो जाते हैं एक बार तो क्या फिर पुनः सफलता का प्रयास नहीं करना चाहिए? ऐसे दर्शकों के जो प्रतिक्रियाएं थीं उसके उत्तर में हम उनसे यही अनुरोध करना चाहेंगे कि असफलता अगर एक बार मिले तो इसका अर्थ कदापि ये नहीं है कि आप उस मार्ग को ही छोड़ दें। तो ये था हमारा वार्तालाप श्री SANTBETRA ASHOK जी के साथ उनकी सत्य और असत्य भविष्यवाणियों पर। आशा है कि हमारे दर्शकों को अब उनके बारे में अधिक जानकारी मिल गई होगी।
अगर आपको हमारा कार्यक्रम अच्छा लगता है और आप हमारे कार्यक्रम की सराहना करना चाहते हैं या आलोचना करना चाहते हैं या फिर हमें किसी भी प्रकार का कोई सुझाव देना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर 7905414965 पर अपना संदेश दे सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप हमारे akhandmanthan@gmail.com पर भी अपनी राय भेज सकते हैं। आप हमारे ट्विटर पेज अखंड मंथन और फेसबुक पेज अखंड मंथन को भी फॉलो कर सकते हैं। आपने हमें इतना समय दिया, इसके लिए आपका हृदय से आभार। लेकिन एक बार पुनः अपने सभी दर्शकों को नववर्ष, अंग्रेजी नववर्ष 2019 की बहुत सारी शुभकामनाएं।